तो दोस्तों आज 23 अक्टूबर 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चले एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डिफेंस सेक्टर की दो दिग्गज कंपनी, एक हो गया आपका हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो कि आज क्लोजिंग दिया एक हज़ार आठ सौ उनचास रुपये पे लगभग 3.33% गिरावट के साथ, और दूसरा हो गया जिसमें आज मैसिव डाउनफॉल देखने को मिला Mazagon Dock ship builder limited जो कि आज शेयर क्लोजिंग दिया एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल 2000 का लेवल ब्रेक करते हुए एक हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये पे लगभग 7.22% गिरावट के साथ। अब देखिए सबसे पहली बात कि आज जो गिरावट देखने को मिला वो तो किसी का अनजान नहीं है। नॉर्मली मार्केट का एक सेंटीमेंट बेयरिश था जिस वजह से इंपैक्ट देखने को मिला। उसके साथ साथ अगर आप गौर से नोटिस करोगे आज की डेट पे मार्केट को, खास करके पीएसयू सेक्टर में, चाहे वो डिफेंस सेक्टर हो सकता है, चाहे वो आपके फर्टिलाइजर सेक्टर हो सकता है, केमिकल सेक्टर हो सकता है, चाहे वो आपका रेलवे सेक्टर हो सकता है, तो हर एक जो पीएसयू सेक्टर की कंपनी के अंदर ऑलमोस्ट हमें काफ़ी बढ़िया आज करेक्शन देखने को मिला। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि आज से लगभग कुछ टाइम पहले, मतलब लास्ट ट्रेडिंग वीक पे ये न्यूज़ आया था, आप देख सकते हो कि centre plan OFS in defence, railway, fertiliser, coal PSU to meet minimum public share holding. और खास करके ये जो अपडेट्स आया था, मैं आपको इसके पहले काफ़ी बार ये न्यूज़ जो कि दिखा चुका हूँ, इसके ऊपर चर्चा भी कर चुका हूँ। ये जो अपडेट आया था दोस्तों, ये गवर्नमेंट सीनियर ऑफिशियल की तरफ से आया था, तो जिस वजह से ये न्यूज़ का इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे खास तौर से कुछ शेयर का नाम भी इनके तरफ से मेंशन किया था, जैसे कि IRFC हो गया, जैसे कि एरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड हो गया, जैसे कि मझगांव डॉक, जी हाँ दोस्तों यहाँ पे MDL यानी Mazagon Dock ship builder limited का भी नाम इन्होंने लिया था, साथ साथ NLC India limited, उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे और भी मेंशन किया था जो कि फर्टिलाइजर केमिकल सेक्टर में NFL और राष्ट्रीय जो कि केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड के अंदर। तो जिस वजह से आज हमने देखा खास तौर से ये सारे कंपनी के अंदर, क्योंकि देखिए मझगांव डॉक की बात करें, इसका जो <laughs> प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक है बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे दोस्तों कभी ना कभी आपको नेक्स्ट ऑलमोस्ट छः महीने से लेके दस महीने के भीतर भीतर कभी भी OFS आने का चांस है। तो ये डर की वजह से यहाँ पे सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। और ऑब्वियसली लास्ट कुछ महीनों की बात करें, लगातार हमें इस दोनों ही कंपनी के शेयर में तेज़ी भी देखने को मिला। अब बात यह है कि क्या करना चाहिए, क्या आपको सेल करके निकलना चाहिए, तो ये गलती मत करना। ये दोनों ही देखिए बहुत अच्छी कंपनी है, खास तौर से बहुत ही फ्यूचरिस्टिक कंपनी है। मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए जब बाजार खास तौर से कोई एक्सटर्नल रीज़न के वजह से या कोई ऐसे ग्लोबल इश्यूज़ के वजह से गिरावट होता है, आपके सामने प्राइम एग्जांपल है, देखिए यहाँ पे छुपा हुआ कुछ भी नहीं है। लॉकडाउन को पकड़ लीजिए, या आप 2022 में शुरू हुआ कन्फ्लिक्ट को पकड़ लीजिए, रशिया और यूक्रेन वॉर की जब हुआ था, या हाल ही में आप देख लीजिए इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में जो वॉर चल रहा है, जंग चल रहा है, तो कहीं ना कहीं जो भी ग्लोबल इश्यूज़ की वजह से या ग्लोबल फैक्टर्स की वजह से जब बाजार में क्रैश होता है, गिरावट होता है, खास तौर से कंपनीज गिरते हैं, तो उसमें दोस्तों आपको एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ लेना चाहिए। यही दोस्तों एक लॉन्ग टर्म या बोल सकते एक सच्चे इन्वेस्टर्स की निशानी होता है कि जब मार्केट गिरता है तो वो आपके लिए एक गिरावट नहीं, बल्कि एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और एच एल जैसे शेयर, Mazagon Dock जैसे शेयर नेक्स्ट पाँच साल एक डिकेट में आपको काफ़ी पैसा बना के दे सकता है, ठीक है। तो ये सारे शेयर में I think आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढना चाहिए। बाकी देखिए आप खुद समझदार हो, खुद समझ जाइए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है एक छोटा सा कंपनी जिसका नाम है टैल ब्रोस ऑटोमेटिव कंपोनेंट लिमिटेड। तो कंपनी के नाम सुन के मे भी आपको मालूम पड़ गया, कंपनी एक्चुअली ऑटोमोबाइल कंपोनेंट बनाने वाले सेक्टर से बिलोंग करता है। आज की डेट पे देखिए छोटे कंपनी ऑब्वियसली जब मार्केट में पिटाई होता है तो small cap mid cap segment पे सबसे ज़्यादा ही गिरावट देखने को मिलता है। यहाँ पे भी सेम टू सेम हुआ, ऑब्वियसली स्मॉल कैप सेगमेंट की कंपनी है तो लगभग छः सात परसेंट के आसपास ड्रॉप हुआ। अब बात यह कि आज से लगभग कुछ टाइम पहले कंपनी स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था और आज ही के दिन दोस्त दोस्तों यहाँ पे आप देखिए ये बीएसई के ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ, तेईस तारीख का ये लेटेस्ट अपडेट है स्प्लिट और अ, मतलब वही सब सब डिवीजन से रिलेटेड। तो आज इसका जो एक्स डेट यानी रिकॉर्ड डेट है वो भी कंपनी के द्वारा इन्फॉर्म कर दिया एक्सचेंज को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी यहाँ पे स्प्लिट करेगा one is to five ratio में, दस रुपये फेस वैल्यू था, मतलब इसको बहुत जल्दी दो रुपये में कन्वर्ट कर देगा। तो एज पर एक्स डेट आप अगर ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर 2023 को या तो उसके पहले खरीदते हो ये कंपनी का शेयर, तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे ये कंपनी के अंदर जो स्प्लिट होगा वो पाने के लिए। बाकी मैं बोलूँगा कंपनी अच्छी कंपनी है, देखिए छोटे कंपनी जरूर हो सकता है, बट ऐसा मतलब है ये है नहीं कि छोटे मतलब बुरे हैं, ऐसा नहीं है। कंपनी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, जैसे कि आप देख सकते हो जून क्वार्टर की बात करें, रेवेन्यू की बात करें, ईपीएस की बात करें, नेट प्रॉफिट, मार्जिन इवन बहुत अच्छा यहाँ पे ग्रो किया। तो इसके ऊपर अच्छे से स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद देखिए इन्वेस्ट करना ना करना कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों बीएसई लिमिटेड। भाई साहब ये कौन सी खेत की मूली है भाई, मतलब शुरुआत में सीधा सीधा 11-12 परसेंट ऊपर पहुंच गया। अब समझ सकते हो इतना बेरिश मार्केट, इतना बेरिश मार्केट लास्ट मुझे नहीं लगता कि छः महीने पे कभी देखने को मिला। मतलब आज निफ्टी फिफ्टी जिस रफ्तार से गिरा लास्ट छः महीने तो मुझे याद नहीं आ रहा। इवन जंग की नेक्स्ट डे जब बाजार ओपन हुआ था ना, ये, अ, यहाँ पे जो कन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था कुछ दिन पहले, तब भी इतना नहीं गिरा था मार्केट। और आज देखिए बीएसई लिमिटेड का शेयर साढ़े छः परसेंट ना केवल ऊपर टच किया बल्कि अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया एक हज़ार सात सौ अट्ठानबे रुपये पे। यही इसका फिफ्टी टू वीक्स हाई है, ऑल टाइम है, जो भी बोलिए। तो इसके पीछे एक प्रॉपर ठोस कारण है। कारण क्या है देखिए, आपको याद होगा आज से लगभग कुछ, अ, हफ्ता पहले मैं आपके साथ शेयर भी किया था, बहुत बार इस टॉपिक को चर्चा भी किया था कि आज की डेट पे अगर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन के ऊपर अगर ट्रेड करना है तो आप कौन सी डेरिवेटिव्स को यानी कौन सी ऑप्शन को, कौन सी फ्यूचर को चूज़ करना पस-, सबसे ज़्यादा पसंद करोगे। मैं तो आपको बोलूँगा यहाँ पे ज़्यादातर जो, अ, स्टडी के अकॉर्डिंग बैंक निफ्टी के ऊपर ही ट्रेड करता है। बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पे, मतलब जो ट्रेडर्स हैं, निफ्टी फिफ्टी के ऊपर ट्रेड करता है। बट बीएसई ने दोस्तों अपना कुछ महीने पहले ही अपना खुद का जो डेरिवेटिव है वो बाजार पे लॉन्च किया था और उसके साथ साथ हमने देखा इसका जो मार्केट शेयर है वो भी दोस्तों बहुत ज़्यादा इनहेंस हो गया था। एकदम लेटेस्ट अपडेट है बिजनेस का, मैं आपके साथ शेयर भी किया था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, याद करेंगे छः परसेंट से बढ़ के बारह परसेंट हो गया।
और हाल ही में देखिए ये न्यूज़ निकल के आ रहा है कि इसका जो इक्विटी डेरिवेटिव्स की सेगमेंट का जो ट्रांजैक्शन, जैसे कि आपको मालूम है कि आप अगर कोई डेरिवेटिव्स को परचेस करते हो या तो सेल करते हो, उसमें दोस्तों एक ट्रांजैक्शन चार्ज लगता है, बहुत सारे चार्ज लगता है, बट उसमें ट्रांजैक्शन चार्ज जो कि जो एक्सचेंज को मिलता है, ठीक है, वो ट्रांजैक्शन जो चार्ज था उसको इंक्रीज कर दिया, रिविजन कर दिया, मतलब इंक्रीज कर दिया। और जिस वजह से आज हमने शेयर में एकदम शुरुआत में ग्यारह से तेरह परसेंट के ऊपर हमें तेज़ी देखने को मिला। अब देखिए मार्केट का भी एक थोड़ा प्रेशर था जिस वजह से वहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाया, बट वहाँ पे टच जरूर किया था और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आके शेयर क्लोजिंग दिया था छः रुपये सॉरी छः six point seven five percent ऊपर जाके। बाकी मैं बोलूँगा अच्छी कंपनी है, इस टाइप की कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए ठीक ठाक है, बट हाँ छोटे कंपनी है जिस वजह से थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे संभल के इन्वेस्ट करना चाहिए। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट पे चलेंगे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के ऊपर। रिलायंस के ऊपर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ दोस्तों बहुत अच्छी अपडेट है, खासतौर से आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद की अपडेट है। बट आज देखा जाए तो रिलायंस के अंदर शुरू में सिक्सटी परसेंट टाइम में देखिए कोई गिरावट नहीं था, मतलब एकदम फ्लैट शेयर ट्रेड किया था, भले ही मार्केट में गिरावट था उस टाइम पे, बट उसके बाद एक्चुअल में क्या हुआ था, अंत की ये जो पोजीशन है ना इसमें क्यों गिरा था, मेरे बात को ध्यान से समझिए। कॉज एक है यूएस का जो दस साल की बॉन्ड डील उसमें बढ़ जाना, ठीक है, उसकी वजह से जो ब्रेंट क्रूड के अंदर, ध्यान से सुनना मेरे बात को, ब्रेंट क्रूड मतलब जो क्रूड ऑयल है ना, ब्रेंट क्रूड, वो सुबह में डाउन था, जिस वजह से रिलायंस की शेयर भी देखिए एकदम फ्लैट चल रहा था, भले ही मार्केट गिरा, बट जैसे ही ब्रेंट क्रूड के अंदर एकदम से स्पाइक देखने को मिला दो बजे के बाद से, अब अगर आप गौर से देखोगे एक्चुअली इसमें डेढ़ दो बजे के बाद से गिरावट शुरू हुआ। तो आप समझ सकते हो कि क्यों रिलायंस के साथ ब्रेंट क्रूड का डायरेक्ट कनेक्शन है, क्योंकि आज भी रिलायंस भले ही रिटेल सेक्टर में काम करे, डिजिटल सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर में काम करे, बट स्टिल इसका जो मेजोरिटी ऑफ रेवेन्यू आते हैं कहाँ से, ओ टू सी बिजनेस से, O two C business, oil to chemical sector से आता है, ठीक है, जिस वजह से रिलायंस में गिरावट हुआ। बात ये कि आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद तीन बज के पचास मिनट पर ये बहुत अच्छी अपडेट है। डिज्नी, डिज्नी मतलब आपका जो कि मतलब एंटरटेनमेंट सेक्टर की company Disney to enter into multi billion dollar India deal with Ambani's Reliance. तो यहाँ पे रिलायंस और डिज्नी के बीच में दोस्तों, मतलब वर्ल्ड डिज्नी के बीच में यहाँ पे एक डील होगा और वो काफ़ी बढ़िया डील, मतलब काफ़ी बढ़िया मतलब काफ़ी बड़े डील है। तो आप समझ सकते हो इसका जो इंडियन बिजनेस है, मतलब जो डिज्नी का, द डिज्नी स्टार बिजनेस का जो इंडियन मार्केट है, उसका वैल्यूएशन आज की डेट में लगभग दस बिलियन डॉलर यानी नियर अबाउट अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे बहुत जल्दी दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री जो सूत्रों के हिसाब से निकल के आ रहा है कि इसको खरीद भी सकता है, ठीक है, मतलब इसका जो एसेट्स है उसको खरीद सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी अपडेट है, अगर सच में हो गया तो ऑब्वियसली रिलायंस का जो शेयर का है, मतलब इसका जो वैल्यूएशन है वो भी दोस्तों काफ़ी हद तक इंक्रीज हो जाएगा। अच्छा, अब चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट है आईपीओ से रिलेटेड। बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। भले ही दोस्तों टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ अभी लिस्ट नहीं हुआ, मतलब लॉन्च नहीं हुआ, बट इसका प्रीमियम अभी से ओपन हो चुका है। बाकी बात करें दूसरा जो आईपीओ का प्रीमियम चल रहा है 51% के आसपास। नेक्स्ट अगर हम बात करें पैरागॉन फाइन 55% के प्रीमियम चल रहा है। ब्लू जेट हेल्थ केयर 18% के प्रीमियम आज से बाजार पे ओपन हुआ। ऑन कौन से बहुत ही बुरे दिन पे ओपन हुआ, मैं तो बोलूँगा कंपनी कितने भी अच्छे हो बट फिर भी बहुत बुरे दिन पे ओपन हुआ जिस दिन मार्केट में इतना क्रैश हो। एनीवे, तो फिलहाल इसका प्रीमियम 14-15% के आसपास चल रहा है। राजगढ़ कैस्टर के 16% प्रीमियम, आईआरएम एनर्जी बहुत जल्दी बाजार पे लिस्ट होगा अपकमिंग मतलब इसी ट्रेडिंग वीक पे 8.32% प्रीमियम चल रहा है। विमन कार्ड की बात करें 18% के प्रीमियम और अरविंद एंड कंपनी 37% प्रीमियम के साथ ट्रेड कर रहा है ग्रे मार्केट में। लास्टली एंड फाइनली दोस्तों हमारे लिस्ट में अपडेट है IRCTC के ऊपर। आज IRCTC की शेयर भी एकदम शुरू से लेकर अंत तक जैसे कि बाकी रेलवे स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिला, यहाँ पे भी गिरावट हुआ, बहुत बढ़िया से पिटाई हुआ। छः सौ चौंसठ रुपये पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स को ब्रेक करते हुए शेयर क्लोजिंग दिया। आप देखिए आज एक बहुत अच्छी अपडेट भी आया है और खास तौर से ये अपडेट दोस्तों कुछ टाइम पहले की अपडेट है, मतलब ज़्यादा पुराने अपडेट नहीं है। यहाँ पे एक दूसरे कंपनी ईट श्योर नाम करके इनके साथ IRCTC का एक बहुत अच्छा कोलैबोरेशन हुआ और ये कोलैबोरेशन का बहुत मायने भी है। देखिए Eat Sure collaborate with IRCTC for in train food delivery. तो इन ट्रेन फूड डिलीवरी के लिए दोस्तों ये कोलैबोरेशन है जो कि I think long term basis पे कंपनी को, मतलब दोनों ही कंपनी को यहाँ पे फायदा दे सकते हैं, खास करके IRCTC को तो देगा ही और उसके साथ ये एक स्टार्टअप कंपनी बेसिकली छोटे कंपनी it sure, इनको भी दोस्तों I think एक अच्छा जो कि बेनिफिट दे सकता है। बाकी मैं बोलूँगा आप अगर शेयर होल्डर है तो यहाँ पे बिल्कुल ही I think cell करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी आज की डेट में हो रहा है वो बेसिकली एक्सटर्नल इश्यूज़ या बोल सकते हो कि ग्लोबल इश्यूज़ की वजह से हो रहा है, जिस जिस वजह से ग्लोबल इश्यूज़ मतलब टेम्पोररी चीज़ है, ठीक है, बहुत जल्दी ये खत्म ओवर भी हो जाएगा। तो बस थोड़ा पेशेंसफुली आपको होल्ड करना है। ये सारे शेयर में बोलूँगा कि आपके पास अगर शेयर है, ये सारी कंपनी जो अच्छी कंपनी है, आराम से पेशेंसफुली वेट कीजिए। मार्केट में यही मजा है, जब मार्केट गिरता है उस टाइम पे बड़े इन्वेस्टर्स खरीदते आए, यही मार्केट का असली मैं बोलूँगा सोच है। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।